जी हाँ दोस्तों, अगर आपको फाइनेंशियली फ्री होने से, आपको आर्थिक रूप से आज़ाद होने से, आपको अमीर बनने से अगर कोई रोक रहा है तो वो एक चीज़ है बहानेबाजी और आलस का mindset. जी हाँ, हम सभी में, हम में से हर एक में वो क्षमता है कि हम वो चीज़ पा सकें, वो सब कुछ हासिल कर सकें जो हम चाहते हैं। बट अगर आप देखें तो चाहने और उसे पाने के बीच में जो फ़र्क आता है वो आता है हमारे mindset का और ख़ास तौर से हमारे बहानेबाजी mindset का। क्योंकि नो डाउट जो कुछ भी हम चाहते हैं उसे पाने के लिए हमें कुछ प्रॉपर discipline के साथ एक्शन लेना होगा, काम करना होगा, हमें अपने स्किल सेट के ऊपर काम करना होगा, हमें लगातार इंप्रूवमेंट करना होगा, हमें मिस्टेक्स के बाद से उसे सीखना होगा, समझना होगा और दिन रात मेहनत करनी होगी। बट एज ए ह्यूमन हमारी सबसे बड़ी कमजोरी है कि हम अक्सर काम को टालते हैं और जब तक बहुत ज़रूरी ना हो जाए तब तक उस काम को नहीं करते हैं और हम हर एक बहाना बनाते हैं कि हम किसी तरह से उस काम को टाल सकें। क्योंकि जब हम काम करने जाते हैं तो वहाँ पे हमें कुछ पेन, कुछ दर्द बर्दाश्त करने होते हैं, हमें discipline मेंटेन करना होता है, हमें काम पसंद ना हो तभी हमें वो काम करना पड़ता है। और इस तरह की चीज़ों से हम अपने आप को बचाना चाहते हैं क्योंकि हम आराम खोजते हैं, हम ये सोचते हैं कि आराम भी ज़रूरी है और आराम के चक्कर में हम ये नहीं समझ पाते हैं कि हम कितना सारा समय, इंपॉर्टेंट समय बर्बाद कर देते हैं बहानेबाजी करके, और जो चीज़ हम पा सकते थे, जो चीज़ हम कर सकते थे, उसे करके जो चीज़ हासिल कर सकते थे वो सब कुछ हम खो देते हैं, गंवा देते हैं। तो यहाँ पे एक बहुत ही फेमस कोट है इसी के बारे में जो ये कहता है कि either you make money or you make excuses, you can't make both. मतलब ये है कि आप या तो पैसे बना सकते हैं या तो आप बहाने बना सकते हैं। मतलब एक तरफ है कि आप पैसे बनाएं या एक तरफ है बहाने बनाएं। अगर आप बहाने बनाते हैं तो आप पैसे नहीं बना सकते और अगर आप पैसे बनाते हैं तो आपको बहाने नहीं बनाने हैं, या आप दोनों चीज़ें एक साथ नहीं कर सकते। मतलब ऐसा नहीं है कि आप बहाना बनाते रहो और आप ये सोचते रहो कि आपके पास पैसे आएंगे और आप अमीर बनेंगे, ऐसा होना पॉसिबल नहीं है। अगर आप फाइनेंशियली फ्री होना चाहते हैं, आर्थिक रूप से आज़ाद होना चाहते हैं, अमीर बनना चाहते हैं, तो आपको बहानेबाजी की जो आदत है इसे तुरंत छोड़नी होगी। आपको जो भी काम करने में आलसपन होता है, जो भी आप काम को टालते हैं, प्रोक्रेस्टिनेट करते हैं, उसे बाद में करने का सोचते हैं, ये चीज़ों पे आपको कंट्रोल करना होगा और आपको काम के इंपॉर्टेंस को समझना होगा कि भले वो काम पसंद हो या ना हो, लेकिन अगर वो काम ज़रूरी है तो वो चीज़ आपको उस समय करना ही करना है। अगर आप इस तरह का discipline मेंटेन करते हुए काम करना शुरू कर देते हैं तो आपको अमीर बनने से, आपको फाइनेंशियली फ्री होने से और जो कुछ भी आप चाहते हैं उसे पाने से आपको कोई भी रोक नहीं सकता। क्योंकि जैसा मैंने शुरुआत में कहा कि अगर आपको वो पाने से कोई एक चीज आपको रोक रहा है जो आप चाहते हैं पाना, तो यहाँ पे वो चीज है बहानेबाजी की हमारी mindset, बहानेबाजी की हमारी आदत, हमारा आलसपन और जो हम बचपन से सीख जाते हैं कि हमें किस तरह से बहाने बनाकर अपने काम को टालना है, किस तरह से अपने आप को बचाना है, इस ये जो चीज़ें हैं बचपन से हम जो सीखते हैं, जो हमारा एक ह्यूमन mindset बन जाता है, वही चीज़ हमें रोक रहा है वो पाने से जो हम चाहते हैं। तो यहाँ पे हमें बहानेबाजी को बिल्कुल हटाना है और यहाँ पे discipline मेंटेन करना है। नो डाउट discipline मेंटेन करने के लिए आपको कुछ पेन, कुछ दर्द बर्दाश्त करने होंगे। आपको काम पसंद हो ना हो, आपका मूड हो ना हो, लेकिन अगर काम जरूरी है तो वो काम उस वक्त होना ही चाहिए। इस तरह का mindset जब तक आप डेवलप नहीं करेंगे, जब तक आप इस तरह का एक्शन नहीं लेंगे, तब तक आप यहाँ पे वो चीज़ हासिल नहीं कर सकते जो आप चाहते हैं। तो यही है वो एक चीज़ जो आपको वो पाने से रोक रही है जो आप पाना चाहते हैं, चाहे वो बात financial freedom की हो, आर्थिक रूप से आज़ाद होने की हो, या फिर अमीर बनने की हो, दौलत कमाने की हो, या फिर किसी भी तरह का कोई भी लक्ष्य हो आपके जीवन में, वो लक्ष्य पाने से अगर आपको कोई एक चीज़ रोक रही है तो वो चीज़ है आपके अंदर का जो mindset है, जो बहानेबाजी की आदत है। तो दोस्तों यहाँ पे जिस कोट के बारे में मैंने जिक्र किया कि either you make money or you make excuses, you can't make both, जिसका मतलब साफ है कि ये जो सिंपल लाइन है वो हमें ये समझा रही है कि आप या तो पैसे बना सकते हो या फिर आप बहाने बना सकते हो, आप दोनों चीजें एक साथ नहीं कर सकते। मतलब अगर आप चाहते हैं पैसे बनाना तो सबसे पहले आप यहाँ पे बहानेबाजी की जो आदत है उसे छोड़ दें, बिल्कुल छोड़ दें, क्योंकि आप दोनों चीजें एक साथ नहीं कर सकते। यानी कि आप चाहते हैं कि आप एक तरफ पैसे बनाएं लेकिन आप साथ साथ में बहाने भी बना रहे हैं, तो दोस्त याद रखो कि ऐसा होना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि सच तो यही है कि आप दोनों चीजें एक साथ नहीं कर सकते। आप बहाने भी बनाएं और आप पैसे भी कमाएं, ऐसा होना पॉसिबल नहीं है। आप इस बात को भूल जाइए। तो यहाँ पे लेसन बहुत ही सिंपल है कि अगर आप सच में जीवन में कुछ बड़ा करना चाहते हैं, अपने किसी भी तरह के लक्ष्य को हासिल करना चाहते हैं, तो आप बहानेबाजी की जो आदत है इसे बिल्कुल भी छोड़ दें, किसी भी तरह का कोई बहाना बनाना छोड़ दें। दोस्तों इसके बारे में थोड़ा डिटेल में और बात की जाए तो आप देखेंगे कि जो लोग यहाँ पे अनसक्सेसफुल है, जो लोग भी अपने लक्ष्य से दूर है, जो लोग भी फाइनेंशियली स्ट्रगल कर रहे हैं, आर्थिक संघर्ष कर रहे हैं, जिनके जीवन में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स है पैसे को लेकर, तो उनसे अगर आप ध्यान से पूछें कि ऐसा क्यों हुआ उनके साथ में, ऐसा क्यों है कि उनके पास बहुत ज़्यादा पैसे नहीं है, जबकि दूसरे बहुत सारे लोग उनकी सिचुएशन में रहते हुए बहुत अमीर बन चुके हैं, तो ऐसा क्यों है कि वो वहाँ पे गरीब है, फाइनेंशियल स्ट्रगल कर रहे हैं। तो वहाँ पे ऐसे लोग आपको ऐसे हजारों बहाने बना के बता सकते हैं, हजारों ऐसे रीजन, हजारों ऐसे कारण बता सकते हैं जो कि जेन्युइन ही लगेगा आपको कि हाँ सच वो बोल रहे हैं और वो रीजन जो बता रहे हैं कि हाँ इस वजह से वो अमीर नहीं है, तो यह बातें आपको बिल्कुल सच्ची लगेंगी। बट ये सब एक्सक्यूजेज हैं, ये सब बहानेबाजी है, ये सब उनका आलसपन है, ये सब उनकी कमजोरियां हैं, ये सब उनकी जो है खामियां हैं जिसकी वजह से वो अमीर नहीं है। तो यहाँ पे यकीन मानिए कि जब तक वे अपने इन कारणों को, वे अपने इन बहानों की लिस्ट को, वे जब तक इन एक्सक्यूजेज को, जब तक उन कारणों को छोड़कर प्रॉपर प्लानिंग करके, प्रॉपर एक्शन लेके, discipline मेंटेन करते हुए काम करके जब तक वो यहाँ पे काम शुरू नहीं करेंगे और उन बहानों पे बैठे रहेंगे, तब तक वो अमीर नहीं बन सकते। यहाँ पे अमीर बनने के लिए, फाइनेंशियली फ्री होने के लिए ये बहुत जरूरी है कि सबसे पहले आप अपनी बहानेबाजी की आदत को बिल्कुल भी छोड़ दें कि आप इन इन कारणों से वो काम नहीं कर सकते जो आप करना चाहते हैं। आप बहाने बनाना बिल्कुल भी यहाँ पे छोड़ दें। तो दोस्तों I hope कि इस वीडियो से जो आपको मैसेज है वो मिला होगा कि आपको अगर पैसे बनाने हैं, आपको फाइनेंशियली फ्री होना है, आपको सच में दौलत कमानी है, अमीर होना है, तो किसी तरह का कोई बहाना ना बनाए और प्रॉपर प्लानिंग करके, प्रॉपर लक्ष्य बना के, प्रॉपर एक्शन प्लान लेके उस पर आप काम शुरू कर दे, discipline मेंटेन करें और discipline के अलावा कोई दूसरा विकल्प नहीं है, क्योंकि बहानेबाजी आपको कभी भी अमीर नहीं बनने देगी, बहानेबाजी आपको कभी भी वो चीज़ पाने नहीं देगी जो आप चाहते हैं। तो सिंपली अगर आप चाहते हैं कि वो चीज़ पाएँ जो आप चाहते हैं, तो ये बहानेबाजी को आपको सबसे पहले छोड़ना होगा। तो दोस्तों I hope इस वीडियो से जरूर आपको कुछ इंपॉर्टेंट लेसन मिला होगा और इस इंपॉर्टेंट लेसन को आप जरूर याद रखते हुए अपने जीवन में जो बहानेबाजी की आदत है उसे छोड़ेंगे और financial freedom की राह पे आगे बढ़ेंगे। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो, काम का लगा हो, तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। अंत में इस वीडियो को देखने के लिए और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।